क्या आप जानते हैं आईटीसी, पतंजलि, डाबर, यूनिलीवर जैसी बड़ी-बड़ी कंपनीज कैसे अपने प्रोडक्ट को भारत के हर जिले, कस्बे और शहर तक पहुंचाती है? आज मैं आपको बताऊंगा बिजनेस को डेवलप करने के लिए किस तरह से Zone, City, नेशनल या इंटरनेशनल लेवल पर अपने बिजनेस के लिए Distributor बनाए जाएं। यहां हम तीन बातों को अच्छे से समझेंगे कि कैसे Distributor ढूंढे जाते हैं और Distributor ढूंढने के बाद किस तरह के Distributor को अपनी कंपनी के लिए सिलेक्ट किया जाता है और Distributor सिलेक्ट करने के बाद किस तरह से उनको अपने बिजनेस में जोड़ा जाता है। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं doctor Amit Maheshwari, international business trainer, corporate trainer and CEO Metas overseas limited. Friends, किसी भी बिजनेस में जब आप अपने प्रोडक्ट की मैन्युफैक्चरिंग करते हैं तो वो प्रोडक्ट आपकी फैक्ट्री से लेकर कंज्यूमर तक कैसे पहुंचता है, इस नेटवर्क को समझना बहुत ज़रूरी है। सबसे पहला जो काम होता है वो होता है मैन्युफैक्चरिंग का, और एक मैन्युफैक्चरर अपने Distributor को सारा मटेरियल सप्लाई करता है और वो Distributor अपने Zone के अलग-अलग होलसेलर्स को वो मटेरियल देता है और सारे के सारे होलसेलर्स वो मटेरियल रिटेलर्स को देते हैं और रिटेलर्स के माध्यम से वो मटेरियल कंज्यूमर तक पहुंचता है। इसका मतलब जितना सॉलिड आपका distribution network होगा, जितना बढ़िया और बेहतरीन और बड़ा आपका distribution network होगा, उतना ज़्यादा आप कंज्यूमर तक अपने प्रोडक्ट को पहुंचा पाएंगे। तो आइए समझते हैं कि distribution network कैसे बनाया जाए और Distributor कैसे ढूंढे जाएं। डिस्ट्रीब्यूटर्स को ढूंढने के लिए दो मेथड हैं, एक ट्रेडिशनल मेथड और एक मॉडर्न मेथड। ट्रेडिशनल मेथड बहुत लंबे समय से हमारे देश में इस्तेमाल किया जा रहा है और इस मेथड को समझना बहुत ज़रूरी है। तो सबसे पहला जो मेथड है वो है अपॉइंट मार्केटिंग एग्जीक्यूटिव। आपको अपने distribution network को डेवलप करने के लिए मार्केटिंग एग्जीक्यूटिव तैयार करने हैं और वो मार्केटिंग एग्जीक्यूटिव Zone, District या City वाइज लोगों से मिलेंगे, जहां पर आपके प्रोडक्ट की जानकारी उन तक पहुंचाएंगे ताकि वो distribution network में जुड़ सकें। मार्केटिंग एग्जीक्यूटिव का काम होगा उस Zone, District या City में डिस्ट्रीब्यूटर्स की जानकारी इकट्ठा करें, उनकी ज़रूरत को समझें और अपने प्रोडक्ट की जानकारी डिस्ट्रीब्यूटर्स को दें और उनको ये समझाने में सक्षम बने कि वो किस तरह से आपकी कंपनी या प्रोडक्ट के साथ जुड़कर एक बहुत अच्छा मार्जिन जनरेट कर सकते हैं। क्योंकि एक Distributor केवल तभी उस प्रोडक्ट को बेचने के लिए तैयार होगा जब कॉम्पिटिटिव इंडस्ट्री में उसको बेहतरीन मार्जिन दिया जाएगा। And the second method, that is participate in trade exhibition organized by Chamber of Commerce, Chamber of Industry, Chamber of Import and Export और any business association. आज बहुत सारी बिजनेस एसोसिएशंस बहुत सारी एग्जीबिशन ऑर्गेनाइज करती हैं। जब आप उन ऑर्गेनाइजेशंस की एग्जीबिशंस में जाते हैं तो वहाँ पर एक ही जगह पर आपको सेम इंडस्ट्री के बहुत सारे लोग मिलते हैं, जैसे vendors, manufacturers, suppliers, wholesalers, retailers, distributors, importers, exporters, buyers. ये सभी लोग आपको एक ही जगह पर मिलते हैं जहां पर आपके पास Distributor की बहुत ज़्यादा लीड जनरेट होती हैं। And the next, get reference from your friends, relative and knowns. आपके बायर, आपके सप्लायर, आपके वेंडर, इन लोगों से भी आप रेफरेंसेस ले सकते हैं कि यदि कोई डिस्ट्रीब्यूटरशिप लेना चाहता है या उनके लिंक में कोई डिस्ट्रीब्यूटर है तो उनका कॉन्टैक्ट आपको दें, ताकि आप उन्हें अपने प्रोडक्ट की जानकारी आसानी से पहुंचा सकें और distribution network के लिए अप्रोच कर सकें। And the next, be the member of business organization like Chamber of Commerce, Chamber of Industry, Chamber of Import Export, Manufacturers Associations. आप इन सभी ऑर्गेनाइजेशंस की मेंबरशिप लें। जब आप मेंबरशिप लेंगे तो आपको वहां से उनकी डायरेक्टरी मिलेगी और उस डायरेक्टरी में manufacturers, wholesaler, retailer, supplier, buyer, सभी तरह के लोगों का डेटा होगा और वहां पर आप अपने बिजनेस को डेवलप करने के लिए उनको फॉलो कर सकते हैं, उनको अपने प्रोडक्ट की इंफॉर्मेशन पहुंचा सकते हैं। फ्रेंड ध्यान रखिए, जितना बड़ा distribution network होगा उतना ज़्यादा बिजनेस आप डेवलप कर पाएंगे और उतने ज़्यादा कंज्यूमर तक ही आप पहुंच पाएंगे। And the next, join business meets. आज बहुत सारी companies and organisation business meet organise करती हैं। Join business workshops. Business से रिलेटेड बहुत सारी वर्कशॉप बहुत सारे ट्रेनर्स की होती हैं, मेरी भी होती हैं, तो उन ट्रेनिंग ऑर्गेनाइजेशंस को आप ज्वाइन करें। साथ ही साथ बिजनेस वर्कशॉप्स में जब आप जाते हैं तो एक माइंडसेट के लोग वहाँ पर मिलते हैं। बिजनेस सेमिनार्स में आप जाते हैं तो एक माइंडसेट के लोग वहाँ मिलते हैं। उनको अपने प्रोडक्ट के बारे में बताएं, अपने distribution network के बारे में बताएं और वहाँ से भी आपको बहुत सारी लीड मिलना शुरू हो जाएंगी। Distributor network को डेवलप करने के लिए आप प्रिंट मीडिया और इलेक्ट्रॉनिक मीडिया का सहारा भी ले सकते हैं, जैसे लीफलेट, ब्रोशर, बोर्ड्स, होर्डिंग्स, इसके माध्यम से भी न्यूज़पेपर एडवर्टीजमेंट, इसके माध्यम से भी आप बहुत सारी लीड जनरेट कर सकते हैं। Distribution network डेवलप करने के लिए आज बहुत सारे मॉडर्न मेथड्स भी हैं। अगर आप मॉडर्न मेथड को इंप्लीमेंट करते हैं तो बहुत कम इन्वेस्टमेंट में आप ज़्यादा लोगों तक पहुंच सकते हैं। जैसे develop your website and start SEO and Google AdWord. आप अपनी खुद की वेबसाइट डेवलप करें, वहाँ पर distribution network के लिए, डिस्ट्रीब्यूटर के लिए एक फॉर्म दें और उसको एडवर्टाइज करें, उसका एसईओ करें, उसका एसएमओ करें और उस वेबसाइट के ज़रिए लीड जनरेट करें। साथ ही साथ आप बहुत सारी बी टू बी वेबसाइट्स में भी अपने आप को लिस्ट करके बहुत सारा डेटा कलेक्ट कर सकते हैं, जैसे trade India, exporter India, Alibaba, इस तरह की बहुत सारी ऐसी साइट्स हैं जहां से आप बिजनेस की लीड्स जनरेट कर सकते हैं। Distribution network को डेवलप करने के लिए आप सोशल मीडिया एडवर्टीजमेंट का सहारा भी ले सकते हैं, जैसे फेसबुक है, लिंक्डइन है, ट्विटर है, इंस्टाग्राम है, यूट्यूब है। ये सभी प्लेटफॉर्म्स पर वो सभी लोग मिलते हैं जो किसी ना किसी तरह से उस बिजनेस से जुड़े होते हैं। आप कल्पना कीजिए कि क्या कोई व्यक्ति ऐसा होगा जो आप सोशल मीडिया से ना जुड़ा हुआ हो। इसका मतलब बहुत सारे लोग जो बहुत सारे होलसेलर हैं, रिटेलर हैं, डिस्ट्रीब्यूटर हैं, सी एंड एफ हैं, इंपोर्टर हैं, एक्सपोर्टर हैं, वेंडर हैं, वो सब भी तो सोशल मीडिया का पार्ट हैं, वो सब भी सोशल मीडिया से जुड़े हुए हैं। इसीलिए सोशल मीडिया एडवर्टीजमेंट का सहारा ज़रूर लें, जिससे आपको बहुत सारी लीड जनरेट होंगी।
अब लीड जनरेट करने के बाद जो सबसे महत्वपूर्ण पहलू है कि अगर आप अपनी कंपनी का Distributor अपॉइंट करना चाहते हैं तो आपको लोगों को शॉर्टलिस्ट करना होगा कि वो कौन से बेहतरीन लोग हैं जिनके साथ आप मिलकर बिजनेस कर सकते हैं। यहाँ पर आपको उस Distributor की प्रोफाइल को चेक करना होगा, जैसे उसकी मार्केट इमेज कैसी है, जैसे उसकी सेल्स कैपेसिटी कैसी है, मतलब कितनी सेल्स वॉल्यूम वो जनरेट कर सकता है, उसकी स्टॉक कैपेसिटी कितनी है कि कितना मटेरियल आपको वो स्टॉक कर सकता है, उसके लिए उसके पास कितना स्पेस है, कितना बड़ा गोडाउन है, ये चेक करना बहुत ज़रूरी है। इसके साथ साथ उसकी प्रोफाइल भी चेक करना ज़रूरी है, उसका पेमेंट शेड्यूल कैसा है, मार्केट में उसके उसके बारे में लोग पेमेंट को लेकर कैसा विचार रखते हैं, उसका सेल्स नेटवर्क कैसा है, मतलब कितने होलसेलर उसके पास हैं, कितने रिटेलर उसके पास हैं, उसके पास कितने लोगों की सेल्स टीम है ताकि वो उस नेटवर्क को कवर कर सके, उसके पास प्रोडक्ट या इंडस्ट्री की कितनी नॉलेज है ताकि वो ज़्यादा से ज़्यादा नेटवर्क तक आपके प्रोडक्ट को पहुंचा सकें, उसका relation with wholesaler and retailer कैसा है और उस Distributor की लोकेशन कैसी है। इन सभी पहलुओं पर आपको उस व्यक्ति की जांच करनी होगी और यदि वो व्यक्ति आपकी कंपनी के लिए सुटेबल है तो उसके साथ distribution network डेवलप करना होगा। अब ये समझना जरूरी है कि वो व्यक्ति आपके साथ आपके Business नेटवर्क में डिस्ट्रीब्यूशन के लिए क्यों जुड़े और आप उसको कैसे तैयार करें। एक Distributor आपका प्रोडक्ट केवल तभी बेचेगा जब आपके प्रोडक्ट में कुछ एक्स्ट्रा फीचर्स होंगे या आपके प्रोडक्ट की कुछ यूएसपी होगी, मतलब कंज्यूमर उसको खरीदने के लिए तैयार होगा और उस प्रोडक्ट में Distributor को एक अच्छा प्रॉफिट वॉल्यूम जनरेट होगा। साथ ही साथ आपकी जो क्रेडिट पॉलिसी है वो बहुत बेहतर होगी। इन सभी बातों का ध्यान हमें रखना है कि किस तरह से अपने बिजनेस के प्लान को हम डिज़ाइन करें ताकि एक Distributor आपके साथ जुड़ने के लिए तैयार हो। Distributor को आकर्षित करने के लिए आपके पास बेहतरीन स्कीम्स होना बहुत ज़रूरी है, जैसे सीडी, कैश डिस्काउंट, कि अगर वो Distributor आपको हैंड टू हैंड पेमेंट देता है, आपको कैश पेमेंट देता है, तो कितना एक्स्ट्रा परसेंटेज ऑफ डिस्काउंट आप दे सकते हैं। जनरली टू परसेंट सीडी चलता है। इसके अलावा आप बल्क बाइंग की ऑफर्स कैसे देते हैं कि फॉर एग्जाम्पल पाँच लाख के मटेरियल पर आप दो परसेंट डिस्काउंट देते हैं एक्स्ट्रा, सात लाख के प्रोडक्ट पर आप ढाई परसेंट डिस्काउंट देते हैं एक्स्ट्रा, दस लाख के प्रोडक्ट पर आप उसको तीन परसेंट का एक्स्ट्रा मार्जिन देते हैं। ये सारी स्कीम्स डिज़ाइन करना बहुत महत्वपूर्ण है। साथ ही साथ कंज्यूमर के लिए आपके पास क्या स्कीम्स हैं, जैसे combo offer, buy one get one free, इस तरह के बहुत सारे ऑफर्स और स्कीम्स आपकी होनी चाहिए। और आप अपने Distributor को कितना एडवर्टीजमेंट एंड मार्केटिंग सपोर्ट देते हैं, मतलब उसको ब्रांडिंग के लिए क्या-क्या चीज़ देते हैं, ब्रांडिंग के अलावा उसके Business नेटवर्क को डेवलप करने में आप कैसे सपोर्ट करते हैं, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। जब ये सारी बातें एक Distributor को फेवरेबल लगती हैं, समझ में आती हैं और उसको लगता है कि इस कंपनी के साथ जुड़कर मैं अच्छा बिजनेस वॉल्यूम जनरेट कर सकता हूं। साथ ही साथ आपको ये भी डिसाइड करना है कि आपकी बायबैक पॉलिसी क्या होगी। कई बार कोई कंज्यूमर प्रोडक्ट रिटेलर को वापस करता है, रिटेलर होलसेलर को देता है, होलसेलर Distributor को देता है, पर कंपनी Distributor से मटेरियल नहीं लेती। तो इस केस में Distributor को लगता है कि मेरा लॉस होने वाला है, मेरा बहुत सारा स्टॉक डेड होने वाला है। इसके अलावा जो डेड स्टॉक, मतलब समय समय पर जो स्टॉक Distributor के पास बचता है, उसको वापस लेने की क्या पॉलिसी होगी, रिटर्न को, सेल्स रिटर्न को लेने की पॉलिसी क्या होगी, ये सभी पॉलिसीज़ भी डिज़ाइन करना बहुत महत्वपूर्ण है, क्योंकि एक व्यक्ति जब डिस्ट्रीब्यूटरशिप लेता है तो इन पॉलिसीज़ को भी वो बहुत महत्व देता है। फ्रेंड्स, आप अपने बिजनेस को डेवलप करने के लिए और distribution network बनाने के लिए इन सभी मेथड्स का इस्तेमाल कर सकते हैं। और अगर आप किसी कंपनी की डिस्ट्रीब्यूटरशिप लेना चाहते हैं तो आज मैं आपको बताता हूं एक ऐसी कंपनी जो बहुत तेज़ी से अपने distribution network को बढ़ा रही है। आप जानते हैं कि आज लोग फिजिक को लेकर, फिटनेस को लेकर, अपनी हेल्थ को लेकर बहुत ज़्यादा कॉन्शियस हैं। वो योगा करते हैं, वो रनिंग करते हैं, जॉगिंग करते हैं, जिम जाते हैं, एक्सरसाइज करते हैं, जिसके लिए Sportswear की बहुत ज़्यादा डिमांड तेज़ी से बढ़ती जा रही है। इसीलिए Mettas Sports आज अपनी कंपनी में जितने भी प्रोडक्ट की मैन्युफैक्चरिंग कर रहा है उन सभी को distribution network पर पूरे इंडिया में डिस्ट्रीब्यूट कर रहा है। अगर आप Mettas Sports की डिस्ट्रीब्यूटरशिप लेना चाहते हैं तो आप डिस्क्रिप्शन में दिए हुए लिंक पर क्लिक करके वहां पर distribution network का फॉर्म फिल कर सकते हैं। ये कंपनी आपको डायरेक्ट कांटेक्ट करेगी और अगर आप कैपेबल होंगे तो आपको डिस्ट्रीब्यूटरशिप आपके Zone की ज़रूर मिलेगी। फ्रेंड्स, मेरे जीवन का उद्देश्य है कि भारत के हर घर से एक सफल बिजनेसमैन तैयार हो सके, इसीलिए मैं आपके लिए लेकर आता हूं हमेशा business development की अलग-अलग वीडियोस। मेरा कोई भी इंफॉर्मेटिव वीडियो मिस ना हो उसके लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करें और कमेंट बॉक्स में लिखकर मुझे ज़रूर बताएं कि business development में आपको क्या-क्या प्रॉब्लम आ रही है। आपके सवाल का जवाब मैं ज़रूर दूंगा। स्वस्थ रहें, मस्त रहें। मैं Dr. Amit Maheshwari आपके सुनहरे भविष्य की कामना करता हूं। जय हिंद, जय भारत।